नागेश्वर मंदिर एक प्रसिद्ध मंदिर है जो भगवान शिव को समर्पित है। यह द्वारका गुजरात के बाहरी क्षेत्र में स्थित है। यह शिव जी के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। हिंदू धर्म के अनुसार नागेश्वर अर्थात नागों का ईश्वर होता है। इस पवित्र ज्योतिर्लिंग के दर्शन की शास्त्रों में बड़ी महिमा बताई गई है। कि आज हम इसकी उत्पत्ति और महात्मा की कथा भी सुनते हैं। द्वारका नाम की एक प्रसिद्ध राक्षसी थी, जो पार्वती जी से वरदान प्राप्त कर अहंकार में चूर रहती थी। उसका पति दारुका महान बलशाली राक्षस था। उसने बहुत से राक्षसों को अपने साथ लेकर एक समूह बनाया था, जो समाज में आतंक फैलाता था। वह यज्ञ आदि शुभ कर्मों को नष्ट करता हुआ संत महात्माओं का संहार करता था। वह प्रसिद्ध धर्म नाशक राक्षस था। पश्चिम समुद्र के किनारे सभी प्रकार की संपदाओं से भरपूर सोलह योजन विस्तार पर उसका एक वन था, जिसमें वह निवास करता था। दारुका जहाँ भी जाती थी, वृक्षों और विविध प्रकार के उपकरणों से सुसज्जित वह वनभूमि अपने विलास के लिए साथ साथ ले जाती थी। महादेवी पार्वती जी ने भी उस वन की देखभाल का दायित्व दारुका को ही सौंप दिया था, जो उनके वरदान के प्रभाव से ही उसके पास रहता था। पीड़ित आम जनता ने महर्षि और्व के पास जाकर अपना कष्ट सुनाया। शरणागतों की रक्षा का धर्म पालन करते हुए महर्षि ने राक्षसों को श्राप दे दिया कि जो राक्षस इस पृथ्वी पर प्राणियों की हिंसा और यज्ञों का विनाश करेगा, उसी समय वह अपने प्राणों से हाथ धो बैठेगा। महर्षि द्वारा दिए गए श्राप की सूचना जब देवताओं को मालूम हुई, तब उन्होंने दुराचारी राक्षसों पर चढ़ाई कर दी। राक्षसों पर भारी संकट आ गया। वे युद्ध में देवताओं को मारते तो श्राप के कारण स्वयं ही नष्ट हो जाते थे और उन्हें यदि उन्हें नहीं मारते तो पराजित होकर स्वयं भूखों मर जाएंगे। इस समय दारुका ने राक्षसों को सहारा दिया और भवानी के वरदान का प्रयोग करते हुए वह संपूर्ण वन को लेकर समुद्र में जा बसी। इस प्रकार राक्षसों ने धरती को छोड़ दिया। एक बार धर्मात्मा और सदाचारी सुप्रिय नामक शिवभक्त वैश्य थे। जब वह नौका पर सवार होकर समुद्र में जल मार्ग से कहीं जा रहे थे, उस समय दारुक नामक एक भयंकर बलशाली राक्षस ने उन पर आक्रमण कर दिया। राक्षस ने सभी लोगों सहित सुप्रिय का अपहरण कर लिया और उनको अपनी पुरी में लाकर उन्हें बंदी बना लिया। क्योंकि सुप्रिय शिव भक्त थे, वे हमेशा शिव जी की आराधना में मग्न रहते थे। कारागार में भी उन्होंने अपनी आराधना बंद नहीं की। उन्होंने अपने अन्य साथियों के साथ भी शिव जी की आराधना के प्रति जागरूकता फैलाई। वे सभी शिव भक्त बन गए। कारागार में शिव भक्ति का ही बोलबाला हो गया था। जब इसकी सूचना दारुक को मिली तो वह क्रोध में आ गया और उस स्थान पर जहां पर वे सुप्रिय ध्यान लगाए बैठे थे आकर बोला, वैश्य, तू आंखें बंद करके मेरे विरुद्ध कौन सा षड्यंत्र कर रहा है? वह जोर जोर से चिल्लाता हुआ धमका रहा था, पर उसका कुछ प्रभाव नहीं हो रहा था।
घमंडी राक्षस दारुक ने अपने अनुचरों को आदेश दिया कि इसको मार डालो। अपनी हत्या के भय से भी सुप्रिय डरे नहीं। वह भयहारी संकट मोचन भगवान शिव की आराधना करते रहे। देव, आप ही मेरे सर्वस्व हैं, आप ही मेरे जीवन और प्राण हैं। इस प्रकार प्रकार सुप्रिय वैश्य की प्रार्थना को सुनकर भगवान शिव एक बिल से प्रकट हो गए। उनके चार दरवाजों का एक सुंदर मंदिर प्रकट हुआ। उस मंदिर के मध्य भाग में गर्भगृह में एक दिव्य ज्योतिर्लिंग प्रकाशित हो रहा था तथा शिव परिवार के सदस्य भी उसके साथ विद्यमान थे। वैश्य सुप्रिय ने शिव परिवार सहित उस ज्योतिर्लिंग का दर्शन किया और पूजन किया। उनके पूजन पूजन से भगवान शिव ने स्वयं पाशुपतास्त्र से प्रमुख राक्षसों और उनके अनुचरों का संहार कर दिया। लीला करने के बाद स्वयं शरीर धारण करने वाले भगवान शिव ने अपने भक्त की रक्षा करने के बाद उस वन को यह वरदान दिया कि आज से जिस वन में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र इन चारों वर्णों के धर्मों का पालन किया जाएगा। इस वन में शिव धर्म के प्रचारक श्रेष्ठ ऋषि मुनि निवास किया करेंगे तथा यहाँ तामसिक दुष्ट राक्षसों के लिए कोई स्थान न होगा। राक्षसों पर आए इस भारी संकट को देखकर राक्षसी दारुका ने दीन भाव से देवी पार्वती की स्तुति की। उसकी प्रा, उसकी प्रार्थना से प्रसन्न माता पार्वती ने पूछा, बताओ मैं तेरा कौन सा प्रिय कार्य करूं? दारुका ने कहा, माँ आप मेरे कुल की रक्षा करें। पार्वती जी ने उसके कुल की रक्षा का आश्वासन दिया। माता पार्वती शिवजी से आग्रह करती हुई बोली कि प्रभु, मैं भी आपके आश्रय में रहने वाली हूँ, आपकी हूँ, इसलिए मेरे द्वारा दिए गए वचन को भी आप प्रमाणित करें। यह राक्षसी दारुका राक्षसियों में बलिष्ठ मेरी ही शक्ति और देवी है, इसलिए यह राक्षसों के राज्य का शासन करेगी। यह राक्षस पुत्रों को पैदा करेंगी जो मिलजुल कर इस वन में निवास किया करेंगे। मेरा ऐसा विचार है। माता पार्वती के उस प्रकार के आग्रह को सुनकर भगवान ने कहा, प्रिय तुम मेरी बात सुनो। मैं भक्तों का पालन और उनकी सुरक्षा के लिए प्रसन्नता पूर्वक इस वन में निवास करूंगा। जो मनुष्य वर्णाश्रम धर्म का पालन करते हुए श्रद्धा भक्ति पूर्वक मेरा दर्शन करेगा, वह चक्रवर्ती राजा बनेगा। कलयुग के अंत में सतयुग के प्रारंभ में महासेन का पुत्र वीरसेन राक्षसों का राजा होगा। वह मेरा परम भक्त होगा और वह पराक्रमी भी होगा। जब वह इस वन में आकर मेरा दर्शन करेगा, उसके बाद वह चक्रवर्ती सम्राट हो जाएगा। तत्पश्चात बड़ी बड़ी लीलाएं करते हुए शिव दंपति ने आपस में हास विलास की बातें की और फिर वहीं पर स्थित हो गए। इस प्रकार शिव भक्तों के प्रिय ज्योतिर्लिंग स्वरूप भगवान शिव नागेश्वर कहलाए और पार्वती देवी भी नागेश्वरी के नाम से प्रसिद्ध हुई। नागेश्वर ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने के साथ साथ जो मनुष्य उनकी उत्पत्ति और महात्म संबंधी कथा को सुनता है, वह समस्त पापों से मुक्त हो जाता है और इस संसार में परम सुख को प्राप्त करता है।